वालेकुम साहब। साहब मैं अकील अहमद बोल रहा हूँ यूपी से।
अस्सलाम वालेकुम। अकील
सर ज़रा ये बताइए कि जैसे हमारे यहाँ जो है खेत रहन पर लिया जाता है, जैसे कि किसी ने पचास हज़ार रुपया ले लिया कि जब तक हम आपका पैसा नहीं दे पाएंगे तब तक आप मेरा खेत ले लेना, जोतना बोना, और जब हम आपका पैसा देंगे आपको मेरा खेत छोड़ देना। तो मेरे समझ से तो ये गलत लग रहा है क्योंकि पैसा का पैसा बना हुआ है, पैसा उतना ही देना पड़ेगा और खेत भी लेके जोत रहे हैं, तो ये किसी ब्याज का ही सिस्टम है, सूद ब्याज वाला सिस्टम लग रहा है मुझे। मतलब मैं वही सोच रहा था, तो ज़रा इसका कुरान और हदीस के मुताबिक बात बताएं इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।
ये अकील भाई साहब हैं, यूपी से सवाल पूछ रहे हैं। इनका कहना है कि हमारे यहाँ खेत रहन पे दिया जाता है, यानी पचास हज़ार रुपया एक किसी को कर्ज़ लेना है, पचास हज़ार रुपया लेता है और सामने वाले को अपना खेत दे देता है रहन पे, और वो जोतता बोतता करता है तब तक उसका खेत इस्तेमाल करता है जब तक कि सामने वाला उसका पैसा वापस ना कर दे। तो भाई साहब खुद ही कह रहे हैं कि ये ठीक नहीं लग रहा है, सूद ब्याज लग रहा है, लेकिन ये पूछ रहे हैं कंफर्म करने के लिए कि क्या है। तो हकीकत में भाई साहब ये सूद ही है, ये सूद है, इसमें कोई शक नहीं। इसको शायद धरोहर ऐसा कुछ बोलते हैं देहात में, तो ये सूद है, इसमें कोई शक नहीं है। क्यों? इसलिए कि जो कर्ज़ लिया ना उस पर वो फ़ायदा, जो कर्ज़ दिया है किसी ने उस पर उसी पे फ़ायदा ले रहा है। और ये ज़ाब्ता है कि कुल्लु कर्ज़ जर्रा मनफ़अतन फ़हुव रिबा, हर वो कर्ज़ जो फ़ायदा दिलाए वो सूद है। तो पचास हज़ार जो दिया है किसी किसान को और उसके बदले में उसका खेत लेके बैठा हुआ है, जोत बो रहा है, तो ये पचास हज़ार भी वापस लेगा बाद में, और उस पर ये प्लस बेनिफिट जो उठा रहा है ये सरासर सूद है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, एक चीज़ और आपके सामने वाज़े कर दूं कि ये जो सूद है यानी खेत का फ़ायदा उठा रहा है, इसको जो रहन बोल रहे हैं ना, ये भी गलत है। ये रहन कैसे हो सकता है? ये रहन किसी भी एतबार से नहीं हो सकता। देखिए, एक तो ये कि पचास हज़ार सिर्फ दिया है तो खेत तो कई लाख का होगा। भाई रहन जो होती है ना, रहन में कोई चीज़ दी जाती है तो जो कर्ज़ का जो अमाउंट है ना उसके आसपास होता है, बराबर कम ज़्यादा हो सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। अब ये पचास हज़ार की रकम दे के और दस लाख का खेत ले ले तो ये तो गैर माकूल सी बात। दूसरी बात यह है कि रहन में वो चीज़ ली जाती है, दी जाती है जिसको आदमी ज़ब्त कर सके, जो काबिल ज़ब्त हो। जैसे जेवरात है, मैंने किसी को एक लाख रुपया दिया और एक लाख रुपये के जेवरात अपने पास रख लिया, वो अगर हमारा पैसा नहीं देगा जेवरात में नहीं दूंगा, जब्त कर सकता हूँ। लेकिन जो खेत है तो उसके नाम है, रजिस्टर्ड है उसके नाम, बैनामा चढ़ा हुआ उसके नाम पे, तुम कहाँ से ले लोगे भैया? ये रहन कैसे हो सकता है? यानी ये रहन कैसे, किस दिमाग से आदमी उसको रहन बोलता है? मतलब पागल हो गए हैं लोग कि मतलब सूद को हलाल करने के लिए जो चाहे मन में आए मुंह से निकाल दिया।
तो देखिए नाम देने का कोई एतबार नहीं होता कि आपने क्या बोल दिया, हकीकत में वो चीज़ है वो। अब कोई शराब को शरबत बोलते बोले मैं पीऊँगा क्योंकि ये शरबत है, ये शराब नहीं है, तो नाम देने से कुछ नहीं होता है। वो रहन वहन नहीं है, वो सूद है। रहन कैसे होएगा? अगर वो नहीं दिया पचास हज़ार तो क्या उसका खेत ले पाएंगे? वो मार के भगा देगा आपको, उसका नाम चढ़ा हुआ है, आप कैसे ले लेंगे उसका खेत? तो ये रहन वहन नहीं है, ये ये सूद है, इससे बचना चाहिए। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।